बगवान क्या खाते हैं आज हम बात करेंगे प्रबु बगवान क्या खाते हैं मैं ब्रिजमों सूरी स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में बगवान को तरह तरह के भोग लगाते हैं प्रंदु सोचने वली बात है कि भगवान क्या खाते हैं क्या बगवान ये भोतिक वस्तुएं जो प्रमात्मा को भग चड़ाते हैं भगवान खाते हैं या नहीं जो हम भगवान को अरपित करते हैं परशाद के रूप में चड़ाते हैं क्या भगवान इन सब का सेवन करते हैं ये सोचने की बात है क्या बरफी लड़ू जो हम चड़ाते हैं भगवान सविकार करते हैं यदि हां तो कैसे यदि नहीं तो क्यों और भक्त क्या खाते हैं य उपनिशत क्या कहती है, वेद क्या कहते हैं कि भगवान क्या खाते हैं, हमको ऐसा क्या चड़ाना चाहिए जो भगवान खाएं, स्वाल ये है कि क्या भक्त चड़ाएं जो भगवान प्रेम से खाएं, तो आए जानते हैं कि भगवान क्या खाते हैं, बगवान आपकी सदा भक्ति खाते हैं यानि बगवान आपकी श्रदा और भक्ति खाते हैं बगवान भूखे हैं आपके प्रेम की आपने लड़ू मेवा चड़ाया इससे परमात्मा को कोई मतलब नहीं है उसके साथ कितनी श्रदा भक्ती चड़ाई वहीं बगवान के काम आती है यानि आपके दिल में कितनी श्रदा है कितना भाव है बगवान का सेवन तो वहीं है बगवान को लड़ू, मेवा इनसे कुछ लेना देना नहीं है आप प्रमात्मा को चाहे कोई भी भोतिक वस्तु मत चड़ाएं चाहे मात्रशदा भक्ती भरा नमसकार कर दें तो भगवान उसे सविकार करते हैं यदि आप चाहते हैं कि भगवान आप दोरा चड़ाए हुए परशाद को भी ग्रहन करें वे वस्तु ये भूखे व्यक्तियों को जीव जन्तों को खिला दीजिए वे भी भगवान के मूँ तक पहुन जाएंगी मेरा कहने का मतलब है कि यदि आप चाहते हैं कि जो लड़ू मेवा आप भगवान को चड़ाते हैं भगवान उसे सविकार करें तो आप उन वस्तु को गरीब व्यक्तियों को खिलाएं जो बूखे हैं जीव जन्तों को खिलाएं क्योंकि भगवान कहते हैं जब जीव जन्तों के मुह में ऐसे ग्रास जाते हैं तो समझ लेना चाहिए वे मेरे मुह में आते हैं जब आप किसी बूखे व्यक्ति को खाना खिलाते हैं, जब आप किसी जीव जन्तु को खाना खिलाते हैं, उनको चीनी आटा ढालते हैं, तो वैं सिधा प्रमात्मा के मुह तक जाती है, प्रमात्मा को तो भाव चाहिए, और आपका ये भाव कि मैं इस बूखे व्यक्ति को ख जीव जन्तों को अर्पित करने चाहिए प्रमातमा से प्रेम करते हुए बगवान को पाना है तो आपको जीव जन्तों से प्रेम करना होगा शर्दा भक्ती रखनी होगी तब ही बगवान मिलते हैं मातर भगवान को भोग लगते रहने से प्रमातमा कभी नहीं मिलते हैं जब तक उसमें शर्दा और भक्ती नहीं होगी भगवान उसे सविकार भी नहीं करते हैं इसलिए शर्दा भक्ती के साथ जो भी अर्पित करना है शर्दा और भक्ती के साथ कीजिए फिर प्रमातमा उसको सविकार करते हैं और खाते हैं यदि आपने अभी तक किस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए तांकि आपका और मेरा रिष्टा बन सके और मेरी परतेक वीडियो आप तक पहुंच सके और यदि आप मुझसे कोई सवाल करना चाहते हैं यदि अपनी जनम पत्री दिखाना चाहते हैं योग होते हैं जनम पत्री के जो मेहनत करके निकाले जाते हैं यदि वह करना चाहते हैं तो आप वाटसेप कीजिए फोन मत कीजिए, फोन यहां कोई नहीं उठाता है, वाटसेप कर सकते हैं, वाटसेप का जवाब तीन या चार दिन में दिया जाता है, इंतजार करने पड़ती है, तो अब मैं यहां आप से इजाज़त चाहूंगा, अपना ध्यान रखिए, नमस्कार, खुश रहिए, और कर दो से इजाब तीन सब्सक्रा कर दThen you